हेलो दोस्तों कैसे हूँ आप सब उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे से होंगे मस्त होंगे दोस्तों इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सिर कालिज एप्लिकेशन में अकाउंट कैसे बनाना है और इसमें लोन लेने का क्या प्रॉसेस है और आज के वीडियो में मैं आपके सामने लोन के लिए अप्लाई करूंगा कितना पैसा लगा मुझे लोन अप्लाई करने के लिए टाइम कितना लगा लोन अप्रूवल होने में मुझे कितना पैसा मिलेगा और कब मिलेगा ये सारी बातें आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ तो अगर आप भी लोन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिलने वाला है तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले दोस्तों आपसे हमेशा की तरह एक छोटा सा रिक्वेस्ट है बल्कि आपको यूट्यूब का कसम है अरे बाबा दिल पे नहीं लेने का मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि पहले आप वीडियो को पुरा देखें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे इंफॉर्मेटिव लगे तो फिर अपने भाई के वीडियो को लाइक किये भी न मत जाना और चैनल पर नए हैं पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साथ ही नोटिफिकेशन सैटिंग को आउन करना चाहे तो कर सकते हैं आगे भी मुझे और मेरे वीडियो को जहलने के लिए ओ सॉरी मेरा मतलब है देखने के लिए अभी मैं सिरकालिज एप्लिकेशन लॉग इन कर लेता हूँ अब यहां सरकिल पे क्लिक करना है दोस्तो सबसे पहले आपको यहां सेलेक्ट करना है कि आप कितने का EMI लेना चाहते है मतलब कि आप महीना कितना देना चाहते है 500, 1000 या फिर 1500 तो मैं यहां 500 को सेलेक्ट कर लेता हूँ इसके बाद कितने महीने के लिए लेना चाहते है उसे सेलेक्ट करना है अभी फिलहाल सिर्फ 12 महीने का ही option आ रहा है तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ 12 महीने के लिए 500 के हिसाब से मुझे 6000 रियाल मिलेगा अब यहां, आप किस महीने में Lone लेना चाहते हैं, उस महीने को सेलेक्ट करके Book करना है दोस्तो यहां आपको एक बात का खयाल रखना है आप जितना नजदीक का महीना सेलेक्ट करेंगे उतना ही ज्यादा Booking Charge लगेगा मतलब कि आपको extra पैसा लगेगा और आप जितना लेट से महीना बुक करते हैं, उतना कम पैसा आपको लगेगा जैसे मैं अभी नवंबर को सिलेक्ट करता हूँ तो मुझे 15,145 रियाल बुकिंग चार्ज लगेगा अगर मैं दिसंबर सिलेक्ट करता हूँ तो मुझे 966 रियाल लगेगा लगबग 600 रियाल कम हो गया अगर जनवरी को सिलेक्ट करता हूँ तो 676 और अगर फैबरी को सिलेक्ट करता हूँ तो 386 तो मैं अभी फैबरी महीने को ही सिलेक्ट करूँगा पेमेंट करने से पहले आपको एक काम जरूर से करना है दोस्तो आपको इस प्रोमो कोड को सेम टू सेम यहां टाइप करना है कैपिटल लेटर में F6 कैपिटल लेटर में B, G, R, C, 5 प्रोमो कोड टाइप करके यहां अपलाई पर क्लिक करना है इससे क्या होगा कि बुकिंग में आपका जितना भी पैसा लग रहा है उसमें 10% का डिसकाउंट मिल जाएगा आप देख रहे होंगे 10% के हिसाब से मुझे 33 रियाल का डिसकाउंट मिला है अब मुझे 347 रियाल पे करना होगा तो आप भी इस प्रोमो कोड को यूज करके डिसकाउंट ले सकते हैं अब बात करते हैं कि ये पैमेंट कैसे करना है आप UR पे या STC पे से पैमेंट कर सकते हैं या फिर यहां क्लिक करके अपने बैंक के TM काड से भी पैमेंट कर सकते हैं यहां पर एक और गुड निउस है कि अगर आप अलराजी बैंक कार्ड से पेमेंट करिएगा तो आपको 35% का एक्स्ट्रा और डिसकाउंट मिलेगा तो चलिए मैं अभी अपना अलराजी बैंक का कार्ड डिटेल सब्मिट कर देता हूँ देखें दोस्तों अब मुझे सिर्फ 251 रियाल पे करना है चलिए अब मैं पेपर क्लिक कर देता हूँ बैंक का OTP सब्मिट कर देता हूँ ओके दोस्तों मेरा पेमेंट हो गया है और मुझे ये मैसेज आ गया है ये दूसरा सेम मैसेज आया है इसमें भी लोन पास होगा या नहीं साथ दिनों में बता दिया जाएगा कह रहा है अभी यहां कुछ नया अपडेट नहीं दिखाई दे रहा है चली देखते हैं कि आगे क्या होता है दोस्तों मैंने 347 रियाल पेमेंट करके लोन तो बुक कर लिया हूँ लोन मिलेगा या नहीं मेरा लोन बुकिंग अमाउंट 347 रियाल का क्या होगा मुझे नहीं पता तो अभी आप थोड़ा वेट करें मेरे अगले वीडियो तक अच्छा या खराब जो भी रिजल्ट होगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा ओके दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया जल्दी मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर